नमस्कार, अभिवादन स्वीकार कर रहे हैं मैं डॉक्टर महेश जोशी। इनोवेटिव ज्योतिष रिसर्च ग्रुप में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम Navamsha chart से रिलेटेड कुछ नाड़ी सूत्रों की बात करेंगे। इसमें हम डिस्कशन करेंगे कि नवांश की लग्न देखकर व्यक्ति के व्यवहार के बारे में किस तरीके से जाना जाता है और नवांश कुंडली से हम किस तरीके से लग्न को देखकर ये निर्धारित करेंगे कि किसी भी व्यक्ति के लाइफ के उम्र के किस किस पड़ाव में इंपॉर्टेंट इवेंट होने वाले हैं। ये दो बहुत ही सटीक नाड़ी सूत्रों पर हम आज की क्लास में विवेचना करने वाले हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि इनोवेटिव ज्योतिष हमारा जो ग्रुप है उसमें नए-नए कोर्सेज लगातार चलते रहते हैं। अभी करंटली जो हमारे दो नए कोर्सेज आने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्सेज हैं, मैरिज एस्ट्रोलॉजी और केपी एस्ट्रोलॉजी के बारे में हम कंप्लीट डिस्कशन करेंगे इन कोर्सेज में। 25 दिसंबर से ये शुरू होने वाले हैं, तो जो भी फ्रेंड ज्वाइन करना चाहते हैं वो डिले ना करें, बाद में सारी सीट्स बुक हो जाती हैं, तो आप जल्दी से रजिस्टर करें अभी। और जो हमारा नंबर है रजिस्ट्रेशन के लिए वो है nine zero one three seven nine double eight double nine, उस पर मैसेज करें तो बाकी डिटेल हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। अब आ जाते हैं हम आज के विषय पर कि नवांश लग्न के बेसिस पर हम किसी भी व्यक्ति के चरित्र के बारे में किस तरीके से जानेंगे। तो मैं आपको पहले से ही सावधान कर देता हूं कि क्लासिक्स में जो वर्ड लिखे होते हैं वो एक्सट्रीम लेवल के लिखे होते हैं, वो इस तरीके के लिखे होते हैं कि हम यदि उनको एज इट इज लेंगे, लिटरली लेंगे, जैसे लिखे हैं उस तरीके से नहीं लेना है, उन्हें समझने की कोशिश करना है। तो मैं आपको जो सूत्र बता रहा हूं वो क्लासिक्स के बेस पर है, नाड़ी सूत्रों के बेस पर है, मगर मैं उनका इंटरप्रिटेशन आपको बताऊंगा। यदि किसी भी पर्सन की नवांश की लग्न, जन्म लग्न वर्गोत्तम नहीं है तब ये सूत्र लगेंगे। यदि वर्गोत्तम लग्न हो जाती है, वर्गोत्तम लग्न तब होती है कि जन्म कुंडली की लग्न और नवांश कुंडली की लग्न एक ही हो। जैसे किसी की जन्म कुंडली के अंदर थ्री साइन है, मिथुन लग्न की कुंडली है और नवांश कुंडली भी थ्री साइन की है, तो वर्गोत्तम लग्न होती है। और ऐसे पर्सन की लाइफ के अंदर उसको जो सक्सेस या सफलता मिलेगी वो उसकी एक्सपेक्टेशन से कहीं बहुत ज़्यादा होगी और उसकी कुंडली अति स्ट्रांग, बहुत ज़्यादा बली हो जाती है। और ऐसे लोगों की लाइफ में सक्सेस की जो रेट होती है, सक्सेसफुल होने की पॉसिबिलिटी बहुत अधिक होती है। आज जो मैं बात कर रहा हूं वो उन केसेस में बात कर रहा हूं जब लग्न वर्गोत्तम नहीं है। तो सबसे पहले यदि लग्न के अंदर नवांश कुंडली की बात कर रहा हूं मैं कि आपकी लग्न वर्गोत्तम नहीं है, मतलब नवांश कुंडली की जो लग्न है वो जन्म कुंडली से अलग है, तब अलग-अलग लग्न होंगी नवांश की, तो क्या-क्या उस व्यक्ति के करैक्टरिस्टिक होंगे, गुण होंगे, ये एस्ट्रोलॉजर्स के लिए है, आप अपनी कुंडली पर भी लगाकर देखें। जिन लोगों की नवांश लग्न मेष होती है या एरीज साइन की लग्न होती है, he will be a thief, ये आपका क्लासिक्स में लिखा हुआ है कि वो चोर होगा। अब आप चोर ना समझें, आप ये मानकर चलें कि उस व्यक्ति या उस पर्सन की नीयत में कुछ ना कुछ खोट होगा।
वो अपने फायदे के लिए कुछ ऐसे भी काम कर सकता है जो कि नहीं करने चाहिए। इस तरीके से आप प्रेडिक्ट करेंगे। आप में से जिन लोगों की लग्न के अंदर यदि वन साइन है तो वो अपना आप को जज करें। कोई भी अपने बारे में ये नहीं बताएगा कि मैं चोर हूं या मेरी इस तरीके की नीयत है, मगर खुद को व्यक्ति को पता होता है। आप लगा कर देखें। दूसरा, जिनकी भी वृषभ लग्न टू साइन होता है नवांश कुंडली की लग्न के अंदर, वो पर्सन अपनी लाइफ को एंजॉय करते हैं। वो लाइफ में छोटी बड़ी जो भी बातें आती हैं उनको वो प्रफुल्लित होते हैं, मजे लेते हैं उनमें और वो एंजॉय करते हैं। ये नहीं कि वो अपने आप में दुखी होकर बैठे रहे, कोई अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिल रही हो तभी भी। तो वृषभ जिनकी लग्न होती है नवांश के अंदर, उन लोगों के ये करेक्टरिस्टिक होते हैं। जिनकी नवांश कुंडली की लग्न में मिथुन राशि मतलब थ्री साइन होता है, ऐसा पर्सन बहुत जानकार होता है विषयों का। जिन भी विषयों पर आप बात करोगे उनको बिल्कुल सटीक जानकारी होगी, इंपॉर्टेंट जानकारी होगी। बगैर जानकारी के वो किसी भी बात के बारे में बात नहीं करेंगे। और ऐसे व्यक्तियों से आप बचकर रहें, क्योंकि आप मानकर चलें कि जिनकी लग्न तीन होगी और वो आप किसी भी विषय पर आपसे बात कर रहे हैं तो वो अननोन नहीं होंगे, उनको उसकी पूरी जानकारी होगी। इसी तरीके से जिन नेटिव्स की नवांश कुंडली की लग्न के अंदर कर्क, कैंसर साइन या फोर साइन हो, ऐसे पर्सन इन जनरल रिच होंगे, पैसे वाले होंगे। अब यहां पर रिच का मतलब सिंपली यह है कि ऐसे पर्सनों की लाइफ के अंदर उन्हें मनी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी, जितनी उनकी रिक्वायरमेंट होंगी वो सभी पूरी हो जाएंगी और साथ में वो कुछ पैसा या धन अपने पास संचित करने में भी कामयाब होते हैं। इसी तरीके से जिन लोगों की नवांश कुंडली की लग्न सिंह राशि या लियो साइन की होती है, वो किंग लाइक होते हैं। जनरली लोग डी वन चार्ट से देखते हैं कि डी वन की यदि लग्न फाइव है तो वो किंग लाइक होते हैं। वो किंग लाइक नहीं होते, उनका एटीट्यूड किंग लाइक होता है। मगर जिनकी नवांश की कुंडली की लग्न के अंदर फाइव साइन हो, वो लोग राजा की तरह होते हैं। अब राजा का मतलब यहाँ पे नहीं है कि वो कहीं पर राज करते हैं, मगर मगर उनका बिहेवियर, रहन सहन, वो सारी चीजें इस तरीके का होगा। वो गरीब भी हैं तो वो और लोगों के कंपैरिजन में ज्यादा बेटर वे में रहेंगे। इस तरीके से हमें उसे इंटरप्रेट करना है। इसी तरीके से नवांश कुंडली की लग्न के अंदर यदि कन्या राशि हो तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन हो जाता है। सोसाइटी के अंदर उसकी बहुत पूछ होगी, बात बात पर लोग उससे सलाह लेंगे, उसे बहुत जानकार माना जाएगा। यदि वो कहीं गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के अंदर जॉब कर रहा है तो सब लोग उससे बातों को पूछेंगे, वो विषयों का बहुत जानकार होगा और वो अपने एरिया का एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन होगा। अगला सूत्र है जिनकी नवांश कुंडली की लग्न के अंदर तुला राशि हो, सेवन साइन या लिब्रा हो, तो ऐसा पर्सन बहुत ही बहादुर होगा। वो किसी भी चीज से डरेगा नहीं और जहां पर भी उसको अपना स्टैंड लेना है वो फर्म स्टैंड लेगा, पीछे नहीं हटेगा।
इसी तरीके से किसी भी नेटिव की नवांश कुंडली की लग्न के अंदर वृश्चिक साइन हो, स्कॉर्पियो साइन हो, एट साइन हो, तो वो आपका he will be a labourer, वो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग पर्सन होगा। लेबरर का मतलब यहाँ पे है वो परिश्रम करता रहेगा, उसको जिंदगी भर परिश्रम करना पड़ेगा, आप ऐसा भी कह सकते हो। उसको जरूरत से ज़्यादा काम करने की जरूरत पड़ेगी। इसी तरीके से कि जिस भी किसी की भी नवांश कुंडली की लग्न में धनु राशि हो, नाइन साइन हो, सेजिटेरियस हो, तो he will be a servant, वो सेवक होगा किसी न किसी का। नौकरी करने वाला हो सकता है, किसी शॉप पे काम करने वाला हो सकता है। अब सेवक बहुत हाई लेवल के भी हो सकते हैं, लो लेवल के भी हो सकते हैं, वो हमें और बाकी चीज़ों को देखकर देखना पड़ेगा। मगर नवांश की लग्न में धनु राशि है तो ये मानकर चलिए कि वो सेवा करेगा। नौकरी भी एक तरीके की सेवा होती है, तो वो नौकर होगा किसी न किसी का। इसी तरीके से नवांश कुंडली की लग्न के अंदर मकर राशि या टेन साइन हो तो उसके पर्सन के जो एक्शंस होंगे वो सिंफुल होंगे, अपराधी प्रवृत्ति के काम होंगे। वो किसी भी तरीके के अपराध को करने से डरेगा नहीं, या चुपचाप वो अपराध करने की उसकी टेंडेंसीज होंगी, या जो उसके काम होंगे वो धर्म से, भगवान से, लोगों से नहीं डरेगा। आप ऐसा मान के चल सकते हो कि उसके दिमाग के अंदर कोई बात आ गई तो वो उसको छुप के, छुपा के, सामने आकर या जैसे भी उसको जरूर करके रहेगा। तो ये आपका मकर राशि, जिसके भी मकर टेन साइन यदि किसी की नवांश कुंडली की लग्न के अंदर है। इसके बाद करते हैं हम इलेवन साइन। किसी भी नवांश कुंडली के अंदर यदि कुंभ राशि है तो वो पर्सन बहुत क्रूअल होगा, निर्दयी होगा, उसको दया नहीं आएगी। दूसरे लोगों को, जानवरों को देखकर उसको दया नहीं आएगी, या किसी को भी पीड़ित देखकर भी वो उसका दिल नहीं पसीजेगा। इस तरीके का उसका नेचर होगा उस पर्सन का। फर्दर हम बात करते हैं किसी भी नवांश कुंडली की लग्न में यदि मीन या पाइसेस साइन हो, ट्वेल्व लिखा हो, तो वो पर्सन को कोई भी डर नहीं होगा। He will be without fear, उसके अंदर किसी भी तरीके का डर नहीं होगा, वो किसी भी बात से नहीं डरेगा। वो ऐसे कामों को भी करेगा जिन कामों को करने से दूसरे लोग घबराते हैं। तो वो हर जगह ऐसे लोग यदि सेना में या फौज में है तो फ्रंट में जाकर लीड करेंगे, आप ये मानकर चलें। उन्हें किसी भी अननोन परिस्थिति में भी बहुत बहादुरता, बहादुरी से वो काम लेने की उनके अंदर ताकत होती है, गुण होता है। तो इन ऑल these cases आपको ये ध्यान रखना है कि नेटिव की जो लग्न है वो आपका नवांश कुंडली की लग्न वर्गोत्तम नहीं होनी चाहिए। अब मैं आपको एक दूसरा सूत्र बता रहा हूं जिसमें आप नवांश कुंडली की लग्न पर देखकर यह बता सकते हैं कि उस पर्सन की लाइफ के अंदर कौन कौन से उम्र पर इंपॉर्टेंट इवेंट होंगे। इस पर्टिकुलर टेक्निक को बर्थ टाइम रेक्टिफिकेशन के लिए भी यूज किया जाता है, मगर यहां पर मेरा पर्पस केवल यह बताना है कि आप नवांश कुंडली देखकर ये इंडिकेट कर सकते हो कि उस पर्सन की लाइफ के अंदर किन किन एज पर इंपॉर्टेंट इवेंट होंगे। इससे आपको फायदा क्या होगा? इससे फायदा होगा जब भी आप प्रेडिक्शन किसी के बारे में दे, देना चाहते हैं तो मेरा ये जो मैं आपको सूत्र अभी देने वाला हूं उसे देखकर आप ये पता कर सकते हैं। जैसे आपने देखना है कि किसी व्यक्ति की मैरिज कब होगी, आपने दशाएं अंतरदशाएं लगाई, मगर ये वाला सूत्र लगाकर देखिए उसकी लाइफ के इंपॉर्टेंट इवेंट्स में कौन सी ईयर के अंदर हो रहे हैं, यदि वो ईयर उससे मैच हो रहा है। सपोज आपकी दशाएं पच्चीसवें साल में आ रही हैं, नवांश कुंडली की लग्न के हिसाब से आपने देखा कि 25वें साल में उसकी लाइफ के अंदर एक इंपॉर्टेंट इवेंट होना है, तो अब आप डबल एश्योर हो जाओगे और आप उससे कहोगे कि आपके 25वें साल के अंदर मैरिज हो जाएगी। ये मैंने एक लिस्ट बनाई हुई है जिसे आप नोट कर लें या स्क्रीनशॉट इसका ले लें, मगर चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलें स्क्रीनशॉट लेने से पहले। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो अभी आप इसको लाइक करें, शेयर करें। तो यहां पर क्या करेंगे, एज पर लग्न some important events happen in the life of native at following ages. यदि आपका डी नाइन चार्ट की लग्न एरीज साइन है तो उस व्यक्ति की उम्र लाइफ के अंदर 12, 25, 50 और 65 की उम्र के अंदर जरूर इंपॉर्टेंट इवेंट होंगे। 12 साल की उम्र में कोई न कोई बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट होगा, वो अच्छा या बुरा किसी भी तरीके का हो सकता है। 25 साल की उम्र में होगा, 50 की उम्र में होगा और 65 साल की उम्र में भी इंपॉर्टेंट इवेंट होगा। इसी तरीके से यदि नवांश की लग्न टॉरस है तो उस व्यक्ति की लाइफ के अंदर 10, 22, 32 और 72 साल की उम्र के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट होगा। अब इसको यूटिलाइज कैसे करना है? सपोज मैं इस व्यक्ति की मैरिज की टाइमिंग देख रहा हूं, मेरे पास वो पर्सन आया मैरिज के लिए, उसकी एज 30 ईयर के आसपास है, तो हम क्या करेंगे, उसकी लग्न यदि टॉरस है तो हम उसको देखकर बता सकते हैं कि आपकी मैरिज थर्टी सेकंड ईयर में होगी। जरूरी नहीं है मैरिज ही थर्टी सेकंड ईयर में हो, ट्वेंटी सेकंड ईयर में आप कह सकते हो कि उसकी या तो कोई हायर एजुकेशन के लिए जा सकता है या जॉब भी लग सकता है। इस तरीके से हम प्रेडिक्ट करेंगे। जेमिनाइन लग्न है यदि डी नाइन चार्ट की, तो उस नेटिव की लाइफ के अंदर 16 साल, 24 साल, 34 साल, fortieth year and sixty third year के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट जरूर होंगे। यदि किसी की नवांश कुंडली की लग्न कैंसर है तो उसकी लाइफ के अंदर 8, 18, 21, 22, 72 एंड 80 ईयर की एज के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट जरूर होंगे। किसी की नवांश कुंडली की लग्न यदि लियो या सिंह है तो उसकी लाइफ के अंदर 10, 20, 30, 60 और 82 साल की उम्र के अंदर इंपॉर्टेंट इवेंट होने की पॉसिबिलिटी है। यदि किसी की लग्न वर्गो है तो उसकी लाइफ के अंदर 20, 50 और 60 ईयर की एज में बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट होंगे। यदि किसी की नवांश की लग्न यदि लिब्रा है तो उसकी लाइफ के अंदर 3, 23, 27, 38, 54 एंड 76 ईयर की एज के अंदर इंपॉर्टेंट इवेंट होंगे। यदि किसी की नवांश की कुंडली की लग्न स्कॉर्पियो या वृश्चिक है तो उसकी लाइफ के अंदर 13, 18, 23, 28, 55 और 70 ईयर की एज के अंदर इंपॉर्टेंट इवेंट होने की पॉसिबिलिटी है।
सेजिटेरियस यदि लग्न है Navamsha कुंडली की, धनु जिसे हम बोलते हैं, नाइन साइन है, तो उसकी लाइफ के अंदर four, nine, sixteen, thirty six, forty four and seventy two year की एज के अंदर इंपॉर्टेंट इवेंट होंगे। आप अपनी कुंडलियों पर लगाना मत भूलना इसको, यदि नहीं हो रहे हैं तो समझ लेना आपके Navamsha में कुछ ना कुछ गड़बड़ है, टाइम में एक्यूरेसी नहीं है। आप टाइम को करेक्ट करेंगे तो आपको ये चीजें मैच होती हुई नजर आ जाएंगी। यदि कैप्रिकॉन है Navamsha कुंडली की लग्न, तो उस नेटिव की लाइफ के अंदर nineteen year, twenty seven year, thirty four year, forty nine year, fifty four year and sixty eight year की एज के अंदर इंपॉर्टेंट इवेंट होने वाले हैं, ऐसा आप मानकर चलें। एक्वेरियस जिसकी Navamsha कुंडली की लग्न है, उसकी लाइफ में fourteen year, twenty six year, fifty two year and seventy eight year की एज के अंदर इंपॉर्टेंट इवेंट होंगे। इसी तरीके से यदि पाइसेस किसी की Navamsha कुंडली की लग्न है तो ten year, twelve year, twenty one year, twenty six year, fifty two year and sixty one year की एज में उसकी लाइफ में इंपॉर्टेंट इवेंट होंगे। ये सभी सूत्र मैंने आपको नाड़ी एस्ट्रोलॉजी के बेस पर लेकर आया हूं। क्लासिक्स में जैसा मेंशन्ड है एज इट इज मैंने यहां पर बताया है और ये मैंने बहुत सारी कुंडलियों पर लगाया है। मोर एंड लेस ये सारे के सारे सूत्र बिल्कुल सटीक बैठते हैं, तो आप भी अपनी कुंडलियों पर लगाएं और अपनी एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शंस में इनका यूज करें, ये आपकी बहुत हेल्प करने वाले हैं। नमस्कार, धन्यवाद।